हेलो नमस्कार साथियों, हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। आज हम Current Affairs के वीकली रिवीजन क्लास लेकर आए हैं। जितने भी मैंने एक सप्ताह में आपको पढ़ाया उन सभी का आज रिवीजन करेंगे। देखते हैं आप सभी को कितना याद है। अगर यदि आप इस चैनल पर नए हैं दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को अंत तक देखें। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को शेयर ज़रूर करें। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने के पहले एक मोटिवेशनल कोट के साथ स्टार्ट करेंगे, जो एपीजे अब्दुल कलाम ने कहा है कि इंतज़ार करने वालों को केवल उतना ही मिलता है जितना मेहनत करने वाला छोड़ देता है। इसलिए दिल खोल कर मेहनत करें, मंजिल आपका इंतज़ार कर रही है। तो चलिए दोस्तों, अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हुए। तो ये रहा आपके सामने पहला सवाल, क्या है? फोटो पत्रकारिता में रामनाथ गोयनका पुरस्कार किसे दिया गया? तो फोटो पत्रकारिता में रामनाथ गोयनका पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? ऑप्शन है अजय शर्मा, जिशान ए लतीफ़, श्यामला गणेश, रवीश कुमार। तो इसका सही जवाब है जिशान ए लतीफ़। जिशान ए लतीफ़ को रामनाथ गोयनका पुरस्कार दिया गया है। तो ये किस लिए दिया गया? तो जो एनआरसी लिस्ट आई थी, तो एनआरसी लिस्ट में जिन व्यक्तियों का नाम नहीं था उनके दस्तावेज को प्रस्तुत करने के लिए इसके द्वारा किए गए संघर्ष के बदले में दिया गया है। तो एनआरसी असम राज्य से संबंधित है। एनआरसी का पूरा नाम है national national registered citizen citizen. चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। ओएनजीसी की पहली महिला अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ओएनजीसी की पहली महिला अध्यक्ष पूछा है। तो ऑप्शन आपके सामने ज्योति शर्मा, रेखा मेनन, अलका मित्तल और इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब है अलका मित्तल। ओएनजीसी की पहली महिला अध्यक्ष किसे बनाया गया है? अलका मित्तल को। तो देखते हैं ओएनजीसी से क्या-क्या सवाल बन सकते हैं, उन सवालों का अभी हम निपटारा करेंगे। ओएनजीसी, तो ओएनजीसी, ओएनजीसी की स्थापना 1956 में हुई। सबसे पहली बात, ओएनजीसी की स्थापना कब हुई? 1956 में। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, मुख्यालय इसका कहाँ है? तो इसका मुख्यालय न्यू दिल्ली में है। इसका मुख्यालय न्यू दिल्ली में है। और इस ये ओएनजीसी को महारत्न की कंपनी की दर्जा 2010 में मिला। 2010 में भारत सरकार द्वारा ओएनजीसी को महारत्न कंपनी का दर्जा मिला। ओएनजीसी मतलब ऑयल नेचुरल गैस कॉरपोरेशन, ये इसका फुल फॉर्म है। तो चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। ये रहा आपके सामने तीसरा सवाल, शंघाई सहयोग संगठन के नए महासचिव के रूप में किसे पदभार संभाला है? तो ऑप्शन आपके सामने Zhang Ming, Ajay Mathur, T S Tirumurti, Vladimir Norov. तो इसका सही जवाब है झांग मिंग। झांग मिंग जो चाइना के हैं, चाइना के हैं, इसको एससीओ के नए महासचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। तो चलिए शंघाई सहयोग संगठन के बारे में जानते हैं कि इससे क्या-क्या सवाल बन सकते हैं। एससीओ, एससीओ का पूरा नाम है शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन। इसका पहले नाम उन्नीस सौ छियानवे में, उन्नीस सौ छियानवे में इसका नाम शंघाई फाइव था। शंघाई फाइव के नाम से स्थापित किया गया था उन्नीस सौ छियानवे में। फिर बाद में इसका नाम 2001 में इसका नाम बदलकर एससीओ कर दिया गया।
और एससीओ में वर्तमान में नौ सदस्य देश हैं और इसका नवीनतम सदस्य देश ईरान है, जो कि हाल ही में ईरान इसमें शामिल हुआ और भारत इसमें 2017 में शामिल हुआ। भारत और पाकिस्तान दोनों, इंडिया और पाकिस्तान दोनों इसमें 2017 में अस्थायी सदस्य के रूप में इसको सदस्यता मिली। और एससीओ का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका मुख्यालय बीजिंग में, बीजिंग चाइना में है। चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। ये रहा आपके सामने चौथा सवाल। तो अंडर 19 एशिया कप 2021 किसने जीत लिया है? तो आपके सामने ऑप्शन है भारत, श्रीलंका, बांग्लादेश, पाकिस्तान। तो इसका सही जवाब है भारत। भारत जो है सो एशिया अंडर 19 एशिया कप जीत लिया और इसका फाइनल मुकाबला जो दुबई में खेला गया था, फाइनल मुकाबला दुबई में खेला गया था इंडिया और श्रीलंका के बीच में, इंडिया वर्सेस श्रीलंका के बीच में खेला गया था, जिसमें इंडिया जो विजेता रहा और श्रीलंका उप विजेता रहा। चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। देश का पहला पेपरलेस हाई कोर्ट कौन बना? तो देश का पहला पेपरलेस हाई कोर्ट कौन बना है? तो आपके सामने ऑप्शन है केरल, दिल्ली, कोलकाता, तेलंगाना। तो इसका सही जवाब है केरल। केरल जो है तो देश का पहला पेपरलेस हाई कोर्ट, ध्यान रखना कि इसका पे, पहला पेपरलेस हाई कोर्ट है केरल, ठीक है, केरल हाई कोर्ट। तो केरल हाई कोर्ट की स्थापना इसका 1956 में हुआ था। केरल हाई कोर्ट की स्थापना कब हुआ था? 1956 में। और केरल हाई कोर्ट के वर्तमान में मुख्य न्यायाधीश जो हैं, न्यायाधीश एस मणि कुमार हैं। एस मणि कुमार वर्तमान में इसके मुख्य न्यायाधीश हैं। चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। तीन ट्रिलियन मार्केट कैपिटल पार करने वाली दुनिया की पहली कंपनी कौन बन गई है? तो आपके सामने ऑप्शन है रिलायंस, वालमार्ट, एप्पल, आईबीएम। तो इसका सही जवाब है एप्पल। एप्पल जो है सो तीन ट्रिलियन डॉलर मार्केट कैपिटल को पार करने वाली दुनिया की पहली कंपनी बन गई है। तो एप्पल का मुख्यालय कहाँ है? एप्पल का मुख्यालय जो है कैलिफोर्निया में है, कैलिफोर्निया यूएसए में, यूएसए में इसका मुख्यालय कैलिफोर्निया। और एप्पल के वर्तमान में सीईओ कौन है? ये एप्पल के सीईओ टिम कुक हैं, टिम कुक। चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। ये रहा आपके सामने सातवां सवाल। कर्नाटक राज्य का पहला एलएनजी टर्मिनल कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो ये कर्नाटक राज्य का पहला एलएनजी टर्मिनल कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो ऑप्शन है मैसूर, बेंगलुरु, मंगलुरु, हुबली। तो इसका सही जवाब है मंगलुरु। मंगलुरु में ये कर्नाटक का पहला, कर्नाटक का पहला एलएनजी टर्मिनल स्थापित किया जाएगा। एलएनजी टर्मिनल, एलएनजी का पूरा नाम है लिक्विफाइड नेचुरल गैस। कर्नाटक का पहला कहाँ? मंगलुरु में। और ये देश का जो है छठा टर्मिनल होगा, देश का छठा एलएनजी टर्मिनल होगा। और दस, देश का पहला एलएनजी टर्मिनल कहाँ स्थापित किया गया है? तो देश का पहला एलएनजी टर्मिनल नागपुर में, नागपुर में। तो क्या क्या इसमें हमने देखा तो कि कर्नाटक का अगर पूछे तो कर्नाटक का पहला एलएनजी टर्मिनल है मंगलुरु टर्मिनल, और देश का ये छठा है। और, और देश का पहला एलएनजी टर्मिनल कहाँ स्थापित किया गया है? नागपुर में। तो चलिए अगले सवाल की तरफ से चलते हैं। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को शेयर जरूर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए अगले सवाल देखते हैं। हाल ही में अकेले दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाली भारतवंशी महिला कौन है? तो दक्षिणी ध्रुव पर अकेले दक्षिणी ध्रुव पर कौन चढ़ी है? तो आपके सामने ऑप्शन है मलावत पूर्णा, संतोष यादव, काम्या कार्तिकेयन, हरप्रीत चंडी। तो इसका सही जवाब है हरप्रीत चंडी। हरप्रीत चंडी जो है सो अकेले उत्तरी ध्रुव पर, दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाली पहली भारतवंशी महिला है। ये ब्रिटेन की महिला है लेकिन भारतीय मूल की है और ब्रिटेन की सेना में कार्यरत है। ब्रिटेन की सेना में कार्यरत है। इसका अलग नाम से फेमस है। इसका नाम एक और नाम है पोलर, पोलर प्रीत। पोलर प्रीत के नाम से ये प्रसिद्ध है। चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। नौवां सवाल, विश्व युद्ध अनाथ दिवस कब मनाया जाता है? विश्व युद्ध अनाथ दिवस कब मनाया जाता है? तो ऑप्शन आपके सामने 9 जनवरी, 8 मार्च, 10 दिसंबर, 6 जनवरी। तो सही जवाब है 6 जनवरी। 6 जनवरी को ही विश्व युद्ध अनाथ दिवस मनाया जाता है। तो क्यों मनाया जाता है? तो ये उन व्यक्तियों के लिए मनाया जाता है जिनके माता-पिता संघर्ष और युद्ध में खो गए या तो मर गए, उन व्यक्तियों के स्मरण में मनाया जाता है। तो इस बार का थीम क्या था? Where can we hide in fair weather we orphan of storms. ये इस बार 2021 की, सॉरी 2022 की थीम रही है, 2022 की थीम। अब देखते हैं 9 जनवरी। 9 जनवरी को कौन सा दिवस मनाए जाते हैं? 9 जनवरी को प्रवासी भारत दिवस मनाते हैं। प्रवासी भारतीय दिवस मनाते हैं, भारतीय दिवस। 9 जनवरी 1915, 9 जनवरी 1915 को महात्मा गांधी साउथ अफ्रीका से भारत आए थे, इसीलिए 9 जनवरी को प्रवासी भारत दिवस मनाते हैं। 8 मार्च, 8 मार्च को विश्व महिला दिवस मनाया जाता है। विश्व महिला दिवस मनाया जाता है 8 मार्च को। 10 दिसंबर, 10 दिसंबर को विश्व मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है। मानवाधिकार, मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो 20 दिसंबर को विश्व मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है। मानवाधिकार, मानवाधिकार दिवस 10 दिसंबर को मनाया जाता है। 10 दिसंबर 1948 को ही मानवाधिकार घोषणा पत्र यूएनओ में पेश किया गया था, इसलिए 10 दिसंबर को मानवाधिकार दिवस मनाते हैं। चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। दसवां सवाल, आरबीआई के कार्यकारी निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो ऑप्शन आपके सामने दीपक कुमार, अजय कुमार चौधरी, विनोद खन्ना, ए और बी दोनों। ऑप्शन ए और बी दोनों। तो इसका सही जवाब है डी, दोनों नियुक्त हुए हैं। दीपक कुमार और अजय कुमार चौधरी दोनों को आरबीआई का कार्यकारी निदेशक बनाया गया है। तो फिर से, तो आरबीआई का कार्यकारी निदेशक किसे बनाया गया है? दीपक कुमार और अजय कुमार चौधरी को। अब चलते हैं आरबीआई से कौन-कौन महत्वपूर्ण सवाल बन सकते हैं उस सभी के बारे में देखते हैं।
RBI, reserve bank of bank of India, इसकी स्थापना 1 अप्रैल 1935 को हुआ था। स्थापना के समय इसका मुख्यालय कहाँ था? कोलकाता में। कोलकाता में इसका मुख्यालय था। और वर्तमान में इसका मुख्यालय कहाँ है? मुंबई में। मुंबई में इसका वर्तमान में मुख्यालय है। तो आरबीआई की राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? राष्ट्रीयकरण आरबीआई का कब हुआ था? 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को आरबीआई का राष्ट्रीयकरण हुआ था। और ये देश का पहला बैंक था जिसका राष्ट्रीयकरण हुआ था। और एक और सवाल ऐसा भी पूछ लेता है कि आरबीआई का प्रथम गवर्नर कौन था? आरबीआई का फर्स्ट गवर्नर कौन था? तो फर्स्ट गवर्नर ऑसबोर्न स्मिथ थे। ऑसबोर्न स्मिथ आरबीआई के पहले गवर्नर थे। और अगर ये पूछे कि आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर कौन थे, तो C D Deshmukh. C D Deshmukh RBI के पहले भारतीय गवर्नर थे। सी डी देशमुख आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर थे। तो क्या क्या हमने देख लिया कि आरबीआई का स्थापना कब हुआ, तो 1 अप्रैल 1935 को। और स्थापना के समय इसका मुख्यालय कोलकाता था और वर्तमान में इसका मुख्यालय मुंबई में है। और आरबीआई का नेशनलाइजेशन यानी कि राष्ट्रीयकरण कब हुआ था, तो 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। आरबीआई के पहले गवर्नर कौन थे, तो ऑसबोर्न स्मिथ। और आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर कौन थे, तो सी डी देशमुख आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर थे। चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। बहुराष्ट्रीय नौसेना अभ्यास मिलन 2022 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो ये मिलन कैसा अभ्यास है? मिलन एक बहुराष्ट्रीय नौसेना अभ्यास है। बहुराष्ट्रीय मतलब बहुत सारे राष्ट्रों का एक नौसेना अभ्यास है। तो इसका आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो ऑप्शन है विशाखापट्टनम, रानीखेत, चेन्नई, कोची। तो इसका सही जवाब है विशाखापट्टनम। भारत में विशाखापट्टनम में मिलन 2022 का आयोजन किया जाएगा। इसमें कुल 46 देश भाग लेंगे। कुल इसमें कितने देश भाग लेंगे? 46 देश भाग लेंगे। इसीलिए इसको बहुराष्ट्रीय नौसेना अभ्यास बोलते हैं। चलिए अब और क्या-क्या महत्वपूर्ण अभ्यास बन सकते हैं परीक्षा की दृष्टि से, उस सभी के बारे में थोड़ा देख लेते हैं। तो ये अगर पूछे वज्र प्रहार, वज्र प्रहार किन दो देशों के बीच सैन्य अभ्यास है? तो वज्र प्रहार भारत और अमेरिका के बीच में, भारत और यूएसए के बीच में वज्र प्रहार। और खंजर पूछे, खंजर अभ्यास किन दो देशों के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास है? तो भारत और किर्गिस्तान, भारत और किर्गिस्तान के बीच के कौन सा संयुक्त अभ्यास है? खंजर। और डस्टलिक अगर पूछे, डस्ट डस्टलिक अभ्यास, तो डस्टलिक अभ्यास भारत और उज्बेकिस्तान के बीच में, भारत और उज्बेकिस्तान के बीच में कौन सा युद्ध अभ्यास है? डस्टलिक। और वरुण, वरुण अब युद्ध अभ्यास किन दो देशों के बीच में है? तो वरुण जो भारत और फ्रांस के बीच में, वरुण भारत और फ्रांस के बीच का संयुक्त सैन्य अभ्यास है। अगर पाबी, पाबी पाबी अभ्यास किन दो किन देशों के बीच का है? तो पाबी ये एक संगठन का एक्सरसाइज है। पाबी एससीओ का एससीओ का युद्ध अभ्यास है। पाबी इंटर टेरर एक्सरसाइज है, मतलब कि आतंकवादी विरोधी एक्सरसाइज है जो एससीओ देशों के द्वारा होता है। तो पाबी क्या है? एससीओ देशों, एससीओ मतलब शंघाई सहयोग संगठन के जितने सदस्य देश हैं उन सभी सदस्य देशों के बीच में पाबी टेरर एक्सरसाइज होता है, मीन्स आतंकवादी विरोधी एक्सरसाइज। चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। तो ये रहा आपके सामने अगला सवाल, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की आतंकवाद विरोधी समिति का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो किसका पूछ रहा है? संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की आतंकवादी विरोधी समिति का। तो आपके सामने ऑप्शन है Ajay Mishra, Nikki Haley, Gita Gopinath, T S Tirumurti. तो इसका सही जवाब है T S Tirumurti. T S Tirumurti को ही संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की आतंकवाद विरोधी समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। अब चलिए यूएनएससी के बारे में जानते हैं। UNSC United Nation Security Council, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद। इसमें कुल पंद्रह सदस्य देश हैं, पंद्रह देश हैं, जिसमें से पाँच जो है अस्थायी सदस्य देश हैं और दस अस्थायी सदस्य हैं। पांच अस्थायी सदस्य देश जिनके पास वीटो पावर है, मीन्स कोई भी बिल पर अगर यदि ये देश अगर हामी नहीं भरता है तो वो बिल रिजेक्ट हो जाएगा। तो इसमें पांच कौन कौन से देश हैं? तो पांच देश जो हैं वो रूस है, रूस है, चीन है, फ्रांस है, अमेरिका है, यूएसए, फिर इंग्लैंड है। ये पांचों देश इसमें अस्थायी सदस्य देश हैं जिसके पास वीटो पावर है। और दस अस्थायी अस्थायी सदस्य है जिसमें भारत इसमें शामिल है, भारत अस्थायी सदस्य देश के रूप में शामिल है। तो एक बार और देख लेते हैं। तो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में कुल कितने सदस्य देश हैं? पंद्रह, जिसमें पाँच अस्थायी सदस्य हैं, दस अस्थायी सदस्य। अस्थायी सदस्य में कौन कौन है? रूस है, चीन है, फ्रांस है, यूएसए है और इंग्लैंड है। ये पांचों सदस्य हैं जिसके पास वीटो पावर है। और भारत जो है इन देशों में शामिल है जो कि अस्थायी सदस्य देश भारत है। चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। एक जनवरी 2022 को किस देश ने यूरोपीय संघ की अध्यक्षता ग्रहण की है? तो ऑप्शन है लग्जमबर्ग, साइप्रस, फ्रांस, चेक गणराज्य। तो इसका सही उत्तर है फ्रांस। फ्रांस जो है सो एक जनवरी से इकतीस जून तक, इकतीस जून तक यूरोपीय यूनियन की अध्यक्षता ग्रहण की है। यूरोपीय यूनियन के बारे में थोड़ा जान लेते हैं कि ये है क्या। यूरोपियन यूनियन, यूरोपीय यूनियन जो है वो इसमें कुल कितने सदस्य देश हैं यूरोपियन यूनियन में? चलिए यूरोपियन यूनियन में कुल कितने सदस्य देश हैं उसके बारे में जानते हैं। कुल सत्ताईस सदस्य देश हैं, जिसमें से एक पहले अट्ठाईस थे, उसमें से एक बाहर निकल गया, जो ब्रिटेन इसे बाहर निकल गया, इस संगठन से ब्रिटेन बाहर निकल गया और ब्रिटेन का इससे बाहर निकलना ब्रेग्जिट कहलाता है, ब्रेग्जिट कहलाता है। इसलिए वर्तमान में अभी कितने सदस्य देश हैं यूरोपियन यूनियन में? तो सत्ताईस सदस्य देश हैं। और यूरोपीय यूनियन का मुख्यालय ब्रुसेल्स में है, ब्रुसेल्स बेल्जियम में है यूरोपियन यूनियन का मुख्यालय। तो इसमें कितने सदस्य देश हैं वर्तमान में? सत्ताईस सदस्य देश हैं। चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। चौदहवां सवाल, मेजर ध्यानचंद स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी की आधारशिला कहाँ रखी गई है?
मेजर ध्यानचंद स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी की आधारशिला कहाँ रखी गई है? तो ऑप्शन आपके सामने लखनऊ, भुवनेश्वर, मेरठ और दिल्ली। तो इसका सही जवाब है मेरठ। मेरठ में मेजर ध्यानचंद स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी की आधारशिला रखी गई है। देखिए इसमें लिखा हुआ है, Prime Minister Narendra Modi laid the foundation stone of Major Dhyanchand Sports University in Meerut, Uttar Pradesh. तो कहाँ रखा गया है इसका आधारशिला? उत्तर प्रदेश में। और इसकी अनुमानित लागत 700 करोड़ रुपया है। इस यूनिवर्सिटी का अनुमानित लागत 700 करोड़ रुपया है। आपको कमेंट में ये बताना है कि राजीव गांधी खेल रत्न का नाम बदलकर क्या कर दिया गया। राजीव गांधी खेल रत्न का नाम बदलकर क्या कर दिया गया, आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। उड़ीसा के किस जिले को बाल विवाह मुक्त घोषित किया गया है? तो आपके सामने ऑप्शन है कटक, गजपति, मयूरभंज, गंजम। तो इसका सही जवाब है गंजम। गंजम जो है सो उड़ीसा का बाल विवाह मुक्त जिला घोषित किया गया और ये पहला जिला है, उड़ीसा का पहला जिला है जो बाल विवाह मुक्त घोषित किया गया है। आपको बताना है कि सन कोणार्क टेम्पल, सन कोणार्क टेम्पल जो उड़ीसा में है, इसका निर्माण किसने किया है? आपको कमेंट सेक्शन में जवाब देना है। चलिए अब वीडियो को समाप्त करते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू, मिलते हैं आपके साथ अगले वीडियो में।